विडियो कॉन कर्ज मामले में विवादों में घिरी ICICI Bank की CEO चंदा कोचर के लिए मुश्किलें बढ़ती जा रही है एक तरफ चंदा कोचर के पती दीपक कोचर की कमपनी New Power Renewables के निदेशक से पूछताच की गई है वहीं अब Bloomberg ने दावा किया है कि ICICI Bank का चंदा कोचर पर विश्वास डगमगा गया है ICICI Bank के Board ने दो हफते पहले ही मामले में चंदा कोचर पर पूरा विश्वास जताया था लेकिन अब Bloomberg ने दावा किया है कि इस मामले में बैंक के कुछ सदस्यों का कहना है कि जाच होने तक चंदा को CEO पत छोड़ देना चाहिए Bloomberg की रिपोर्ट के मताबिक बैंक के कुछ डायरेक्टर्स चंदा कोचर के पत पर बने रहने का विरोध कर रहे हैं इधर देश के दूसरे सबसे बड़े निजी बैंक ICICI का बोर्ड चंदा कोचर के इस्तीफा देने के मुद्दे पर इस हफ़ते मुलाकात कर सकता है चंदा कोचर का कारेकाल 31 मार्च 2019 को खत्म हो रहा है हलांकि बैंक ने इस रिपोर्ट का खंदन किया है लेकिन ये तैह है कि करजवाले मामले पर ICICI बैंक के भीतर सब कुछ सही नहीं चल रहा है